साथ काशी का लाडला, हीराबा का लाडला, देश के बड़ा प्रधान, प्रधान मंत्री नरेन प्रदामुदर का स्मोधी जी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका जाए महा काल, कैसे हैं आप? मैं वैसा ही हूँ जैसा चुनाव प्रारम हो उसके पहले था कोई भी चुनाव महत्वपून होना ही चाहिए और हर वेक्ति के जिवन में हर दिन महत्वपून होना चाहिए, हर किसी के लिए, बहरे को कहूंगा, कैसा ही होना चाहिए अच्छा यह बताइए, फर्स कीजिए कि अगर आप प्रदानमंत्री बन जाते हैं, तीसरे टर्म में, तो वह पहली चीज क्या होगी, जो आप देश को लगा रही हो, मा गग्या के किडारे पर खड़ी हो, पुरा देश आप घूंकर क्या ही हो, देश में आप लोगों से मि आपने देखा है, यह चुनाव मोदी नहीं लड रहा है, यह चुनाव 140 करोर देश्वा से लड रहे हैं, और जो मनुभाव लोगों के देखे है, मेरा बहुत लंबा अनुभव है, चुनाव का, जनता के मिजाज का अनुभव है, उनका तर्जूर्वा में समसकता हूं, यह चुनाव से भी काफी उपर की अवस्ता है, यह बोट देकर के छुटने वाली अवस्ता ही नहीं है, बोट दिया और कॉंट्रेक्ट दे दिया ऐसा नहीं है, वो मोदी से जुड चुके हैं और अधिक जुड़ना चाहते हैं, उनको लगता है कि देश ने कई सरकारों के मोड अधिल दिया है, जिसमें आधुनिक भारत का संकल्प भी है, सपने भी है, और जिसमें साफ साफ देश के सामने मानवी जो सतर पतर साथ से इंतजार कर रहा था, जिसको लगता था कि आजाज होने के बादे सब उसे मिल जाएगा, उसको मिला नहीं, वो देने का कामा इत्मो चुकी है, और जो खास करके युवाँ जन्रेशन हो जिसने बुरे दिन देखे नहीं थे, 2014 के पहला जिसने उसको पांच साथ दर्स साब के अधुका था, उसको लगता है, यहार, स्पेस में रिफॉर्म हो रहा है, चंद्रयान हो रहा है, डिशनल इंडिया हो रहा है, स्ट को दुनिया के लिए हमारा सब कुछ खुल जाएगा, जिम पुछ देखता है, हम मोबाइल फॉन इंपोर्ट करते हैं, और जाब बहुत सोगता है, कि हार, दुनिया में हम साकर नमबर पर है, मोबाइल एक्सपोर्टर से रूप में है, तो मेरा नवजवान, अपने सपनों क मेरे सफलताओं के साथ बूल रहा है, और बूल करके वो ऐसा धागा बना रहा है, इस धागे के कारण, उसको अपने भविष्ट की गारंटी दिखती है, इतना कॉंफिदेंस, आप लबरेज हैं कॉंफिदेंस हैं, मतलब आपको नर्वस में जरा भी नहीं है, पहली बात है क्यांने जाए, जाएjem मेरी डिश्ण सब्टों में मेने OME दूसरा, मैंने जीवन तप्सचा की है जी, मैरा पल्पल मैं खपाया है, जोग दे घडायों के लिए अपने लिए नहीं खपाया है, और मैंने उन के लिए और ठ्लिटा घपाया है, कि मुझे मालूम है यह बहुत ही दिजर्विंग लोग है इनके साथ सतर साल तक अन्याय हुआ है और जब उनके आशू को पूछता है उनके टोईलेट की कोई जिन तक को भूल नहीं सकता है कि कोरोना का कठीन काल चूला बुझने नहीं दिया था बच्चे को भूखा सोने नहीं दिया क्यों एक सरकार थी जिसने कहा था अनाज के भंदार पुड़ें लेकिन हम दे नहीं सकते हैं एक सरकार है जिसका संकल्प है किसी का घर का चूला मैं भूजने नहीं दूंगा यह जो इमोशनल साइड है आपका पंद्रा साल से ज्यादा वक्त गुजरात में दस साल यहां केंद्र में एक बहुत कड़े प्रशासक के तौर पर आपकी एक इमेज जो है निकल कर आई है लेकिन हाल के दिनों में यह दिख रहा है कि आपका एक ओमल मन है जो रह रहकर बा यह कोई बाद में आज वी चीज़ें नहीं होती है जन्मजाप होती है और वो शायद मेरी स्ट्रेंज भी है दुनिया के निजरों में विकनेस भी है और विरोधियों के लिए ताना मारने का अउसर भी है लेकिन मैं इन सब से से परह परह हूँ मोदी आपका बच्चा है अपने इसको बना बना है अपने इसको पाल करके बड़ा बना है कुछ खमी रह गई मैं ठीक करूंगा अच्छा होगा तो आगे बढ़ा होँगा मैंने दो परिसनालिटीज आपकी बताई एक तो बेहद इमोशनल एक कड़ा प्रशासर लेकिन आपके विरोधी इन दोनों के इतर एक ऐसी इमिज आपकी उकेड़ते हैं जिसमें आप आप आटोक्राट है ताना शाह है जहां आपके कोई राजनितिक साथी साथ नहीं होते हैं हम आप किसी का साथ पसंद नहीं करते और के यह आदमी क्या समझेंगा परेवार इसका परिवार ही पूछना चाहिए कि आप देश के लिए निकले हो परिवार की बाहर कब निकलोगे है यह स्वाल उनको पूछना चाहिए अब कॉंग्रेस पार्टी का पूरा परिवार केंपेंड कर रहा था आप अंदर देखिए परिवार केंपेंड कर रहा था आप अंदर देखिए परिवार केंपेंड कर रहा था आप उत्तरप्रदेश देखिए दो परिवार केंपेंड कर रहा था जमुकेश्विष देखिए दो परिवार केंपेंड कर रहा था सवाल मिडिया के उंको होने चाहिए कि क्या हुआ कि इतने साल के बाद भी अब परिवार से बार निकल क्यों नहीं पाते हो मैं परिवार से जुड़ा नहीं हुए दुना नहीं होना चाहिए गर्व होना चाहिए कि लोग तंत्र की सबसे उची अमानत है कि जो इनसान अपने परिवार के लिए नहीं जीता है जो इनसान तेश को अपना परिवार मानता है मेरा भारत मेरा परिवार उसके लिए जीता है अब यह question mark लग जाए तम मुझे होता है कि क्या एरादे होंगे आपको तक्लीफ होती है इस बात को लेकर के यह आइडिलोजिकल वॉर कम है वेचारिक जो लड़ाई है वो कम है आपसे नफरत ज्यादा है मतला बगर यह मोदी नहीं किया है तो तो पक्ता कुछ गड़बड़े इसकी इसमें कुछ खराब है कफिना यह है कि जब इनसान तर्प के आधार पर तत्थ के आधार पर और जमीनी हकिकुत के आधार पर पूरी प्रकार से निराश हो चुका होता है अब मेरे सामने दो रास्ते हैं कि जो हो वह रहा है मैं अपना ध्यान उसमें के इंद्रित करूं कि मैं जिस संकल्प को लेकरके चलाओं मैं अपने आपको वहां समर्पित करो तो मैंने अपने लिए आपको अपने संकल्पों के लिए समर्पित कर दिया है और मैं योगा का इंसान हूं कि अर्द्धां को जीता हूं कि यह कि पशलिए कि पूलाहाद के बीच मैं अपने आपको निर्विकल्प, निराकार, संकल्प के साथ जुड़ा हुआ है, चड़ा जा रहे हैं, मुझे, आपको यह ऐसास नहीं हो, मतलब आपको सच में तकलीप नहीं होती है, वाहिद ऐसे शक्स हैं, पुलिटिकली, जिसको इतना कोसा गया है, और यह अतिशोक्ती नहीं है, जब मैं आपको कोसा गया है, हमारे सास्त्रों में कहा है कि निंदक नियर राठी है, और मैं यह साब मानता हूं, अगर इतने आलोचक नहीं होते हैं, तीवी मीडिया का वो जमाना में थोड़ा कम था, लेकिन जो भी बैठे थे, वो एक विचारधारा से पहरीट लोग थे, तो उन् यह भूल गए, कि उन्होंने ऐसा करके मुझे बहुत बढ़ा बढ़ाती है, और मुझे पहुन जानता था जिए गालियों देने के करणन और इसलिए मैं आपको आश्र वे गुजरात में पब्लिक मिटिंग करता था, तो मैं पूछता था को काले जंडे वाला आया है कि नह काले जंडे वाले रखो भही, क्योंकि मेरा पूजिटिव प्रचाथ संभवी नहीं है, तो मैंना कोई नेगेटिव वाला आजाएगा, तो कमसे को मुझे ख़बर आएगी कि मैं मोधी उस गाउं में वो कारकम कर रहा था, क्या कर रहा था हो भी नहीं तो कोई सूचेगा, कुछ लोग आए, बुजरात में, वो कहें रहे रहे लेकर आए और चालीज प्रचास गाउं के प्रधाना गए, बुले हमारे गाउं में 24 गंटे बीजली हो गए, तो हम आपको संभान करने आए, मैंना का जूड बोल रहे हो, 24 गंटे बीजली होई नहीं सकते, नहीं हो सब्सक्राइब हो गए, तो मैं इन चीजों से निकला हूँ, मैंने इसका आनन्द लिया है, हम एक कारिक्रम कर रहे हैं, मोदी जी, न्यूजेटीन इंडिया का वो कारिक्रम है, मोदी वतन मुसल्मान, हम ज्यादा तर उन जगों पर जाते हैं, जहां पर मुस्लिम मतदाता भारी संख्या में है, पहले आलम अलग था और आज की तारीक में मैं आपको पूरी गंभीरता से और संजीदगी से कह सकते हूं, कि ऐसे ऐसे मुसल्मान आगे आते हैं, जो आपके लिए जान दे सकते हैं, और एक उनका वाक्य है, ना दूरी है, ना खाई है, मोदी हमारा भ रहे हैं कि मोदी मुसल्मानों का नहीं है, पहली बात यह है, कि यह मुद्दा मुसल्मान का नहीं है, इंडिविजियल मुसल्मान कि इतना ही मोदी के साथ होगा, लेकिन एक निश्चीत विचार प्रवा है, जो उनको आदेश करता है, क्या आप ये करो, या वो करो, उसके आधार पर नियुने करते हैं, जहां तक मोदी का सबाव है, तो मैरे स्वक्राइब है, मेरे अगलवारे ना सारे, मुसल्म परिवाल है, तो हमारे घर में, इद भी मनती थी, हमारे घर में और भीतिवार होते थे, मेरे तो इस परिवारों से मेरे हाँ खाना आ जाता था तो नीचे से निकलो तो परिक्रमा करते हैं बंदिरों ताजिये के निचे से निकलो हमें सिखाया जाता था तो मैं उस दुनिया से पना बढ़ा हूँ आज मेरे बहुत सारे दोस्ते पुड़ा है दूसरा कि 2002 के बाद मेरी इस भी बहुत खराब हो खराब कर दी गई गोद्रा के बाद तो मैंने सुचा भी जना रियालिटी जानी चाहिए तो मैंने हमारे एक तीस कारेकरताओं का अगोड़ वाला सर्वे नहीं बात्तित कैसे कर दी बात कैसे निकाल निवा एंदाबाद में मानेक चोग करके जगा है वह मानेक चोग में शाम को लोग खाना खाने जाए खावा नों पीवानू हाँ तो महाँ दीन में है जो बिजनेस है सारे व्यापारी है और खरीदार सा सारे व्यापारी मुसल्मान है और खरीदार हिंदू है और वो इतनी भीड होती है जी पैदल नी चल सकते हैं स्राइकल को तो लेके जाना कि इन पॉसिबल है अब दिवाले में बड़ी होती है और आप अंदर गए दो गंड़ से निकल ने सकते हैं और हर प्रकार के चीज ब आप अब बताए और गवली कैसी है तो यार्म जी बाता है मैं अभी अब से पूछने वाली थी जो दो की बाताराई अच्छा बड़ी बहुत अच्छी है तो कहता थे कि युश्कू जरा चूबने क्रियों क्यों सब्सक्राइब कर्यों की बच्चा होता है थो पुले सकी मा सुनेगी लिधिस गुड़ी नहीं आ तो मड़ी नहीं आया आंता तब दोंग झान और S cheap जा रहा दिवाल की चुटी दो में कर रहा है ऐसे ज़खे नओं करें माatti- जीवन रहा है टू और करीब करीब 90 परसंट दुकान वालों का यही जवाब था दूसरा मुझे कुछ महला एक बन मिल गाए मुष्टिम महला तो बड़ी बधाई दे रहे थे अधेक्षा लेकर गए तो बड़ी जुहापुरा जुहापुरा वह जुहापुरा वह गरी तिंचाल लाग मुसल्मान गेटो से हैं तो बोले हम वहां से आए हैं तकलिफ है कि अधिक भी मिस्वारा वोग शरकार कोजे रहान करती आपको क्या कि अधिन दर्ण करने आए और कुछ काम लेका है तो बताए कि बोले आपने बीजली का काम किया न बहुत अच्छा किया है कि मैंने का मैंने 35 किलोमेटर केवल उस इलाके 35 किलोमेटर केवल उखार के भाई दिया है और वहां कोई सरकारी आथमी नहीं चाहाप पता था पुल काम कार दिये ला नहीं संध हमारे हाँ आपको एक बुले विस्त बियुक्ति है हमरे हर मोले मोले में जी मंत्री है और वोले बिजली दे करके वहमसे पेमेंड लेतेथे के बन उनके थे पुले सरकार की बिजली चोरी करके हमको बेठते तर हमारे पैसे बहुत जाते थे अब यह रही है को इसलिए हम आए है पहले मेरे पर अख़वारों में उद्वार मोधी ने वहां पर जुल्म कर दिया सारे कैबल कार दिये अक्षुली मैंने उनका भणा दिया तो ऐसा मेरे जीवन में सेंक्रों घटना है लेकिन मैं इसका मार्केटिंग नहीं करता हूं क्यों मेरा पहले से मंतर ना है सबका साथ सफाली कास मैं वोट में के लिए काम नहीं करता हूं और जो गलत है वो सुम्हें गलत कहके रहूँगा स्टेज पर आपने मुसल्मानों का जब जिक्र किया तो घुस पैठिया ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला इसकी क्या ज़रूत आनपड़ी थी आपको कहा कि जब बढ़ जारे बच्चे की बात होती सिर्फ मुसल्मान का नाम जोड़ देते हैं तो मुसल्मान के साथ अन्या करते हैं हमारे हां गरीब परिवारों में भी हाल है जी उनके बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं किसी भी समाज के हो गरीब ही जहां आए टो आप कहा हैं मुसल्मान अलग था ज्यादा बच्चा पेदा करने में देगा आपको उनके वोट की चाहत है मैं यह मानता हूं एक मेरे देश्टे लोग मुझे वोट देंगे मैं जिस दिन हिंदु मुसल्मान करूंगा ना उस दिन में सारवजनिक जीवन में रहने योगे नहीं रहूँगा और मैं हिंदु मुसल्मान नहीं करूँगा इस मेरा संकल्प है अगर मैं घर देता हूं कि मैं सर्चूरिशन की बात करता हूं 100% डिलिवरी इसका मटलब हुआ काव में मानों दोशोगर है कौन समाज है कौन जाती है कौन धर में नो उन दोशोगर में गर साथ लावारती है तो उन साथ लाव लोगों को मिलना चाहिए और जब मैं हंड्रेट परसंट सेचूरिशन क करने Enough नहीं को संबवनानानों लेकि एक मन्डे को मिला नैंग अगले मंडे नमर लग जाएगा ने इस की गव्य तो मैं भी मुसल्मान ये बात कहते हैं और ये मांंते हैं के उनके घर पे सड़का आई है विजली आई है उनके घर पे सिलेंडर आया है शकीला और सकप्लेडा में किसी तरह का कोई अंतर नहीं है और ये लगण क्यानव है किसा प्राइफ ऐस का मानता हूं कि काशी में घात कासी की पहचाहर्श मैं देकर आधु और उसमें से मुझे ये नमोगाट बनाने का विचारा है और इन दोनों शाम को बहुत बड़ी मात्रा में लोग यहां आते हैं तो वो पुराना और इसको जोड़कर कजेते हैं और मैंने इस पुराजनी परंपराव को भी बचा के रखा है और मैंने इसको आधुनित रूप विरासद्धी और लगातर गंगा को नमठ यहां क्यों आते हैं नमोगंगा यह नमोगंगा है बहुत खूब अच्छा यह बताईए जो मेरे दो कोई आखरी सवाल है पहला तो यह कहा जाता है कि चार सो पार अगर मोदी ले आएगा तो फिर विपक्ष क्या गरेगा विपक अशी के लिए महनत कर रहा हूं लेकिन मजबूती का मतलब यह निए हाउस ने चलने दे पुर्दंग करें अंडेमोगरेटिक में काम करें भारत का दुर्भाग्य है कि पिछले दस साल यह लोग पूरी तरह विपक्ष के रुप में भी फेल गए उनके खाते में विपक्ष में फेल गए वो शाहसन में कैसे सब्सक्राइब हो सकते हैं और भारत में मजबूत लोग तंत्र की भहत आवश्यक्ता है मजबूत विपक्ष के आवश्यक्ता है और इसलिए शरवप्रवाने के अच्छा सुजाव दिया है और में उसका स्वागत करता हूं उन्हाने सुज कि सभी छोटी पार्टियों ने कॉंग्रेस में मर्ज कर देना चाहिए कि इसका आर्थ में निकालता हूं अगर यह मर्ज हो जाते है क्यों को चिंता यह है इस चुनाव में मानने विपक्ष संभव नहीं होगा इतने सीटे भी नहीं आएगी कोई रिकिनाइज ऑपोजिशन इसलिए मर्जर कर देंगे तो नंबर थोड़ा हो जाएगा हम मानने विपक्ष बनेंगे दूसरा आपको असरे होगा मैंने कानून में परिवर्तन किया हमारे यह बहुत सी योजना ऐसी है बहुत सी कमिटी ऐसी है जिसमें लीडर ऑफ आप आपोजिशन बैठ सकता है और ब मैं इतना डेमोक्रेट हूँ वहना मैंने मिठा था मुझे कोई जवर्त ने थे देगी फिर भी मैंने किया है लेकिन पिछली बार जब मैंने आपका इंटरव्यू लिया था और बहुत से लोग हैं जिनोंने इस सवाल पर बहुत खिलिया उड़ाई थी लेकिन वो सवाल मैं मैंने इसलिए पूछा था कि खेत में गन्ना कात्रे एक औरत में मुझे से यह कहा था और आज फिर मैं वो सवाल आपसे पूछूंगी पांच साल पहले मैंने आपसे कहा था थकते क्यों नहीं है आज पांच साल बीच जाने के बाद आप ज्यादा एनर्जेटिक मुझे करता था कि साइट बायोलोजिकली मुझे जन्म दिया गया है मां के जाने के बाद इन सारे अनुभवों को मैं जोड़ करके देखता हूं तो मैं कंविंस हो चुका हूं गल्स हो सकता हूं लेप्टिस लोग को मेरे जज्जियां उड़ा देंगे मेरे बाल नोच लेंगे मैं मैंक कंव्हों हो चुका हूं कि परमात्वाने मुझे बेशा है कि यह हुज़ा है इस लिए इसलिए मुझे विदाबी दी हैं इसलिए मुझे सामर्थबी दिया है उसलिए मुझे नेक दिली भी दिये है और प्रेना भी वही दे रहा है पुर्षात करने का सामर्थ भी दे रहा है और मैं कुछ नहीं हूँ एक इंस्टुमेंट हूँ जो इश्वर ने मेरे रूप में मुझे मुझे लिए न ताई किया है और इसलिए मैं जब भी कुछ करता हूं तो मैं मानता हूं शायद इश्वर मुझे करवाना चालता है क्या परणाम होगा चीन्टा छोड़ो मैं सिर्ब इस्वर को अपीद हूं दूसरा लेकिन उस इस्वर को मैं देख नहीं सकता तो मैं भी एक पुजारी हूँ, मैं भी एक भक्त हूँ, तो मैंने 140 करोर देशवासियों को इश्वर का रूप मान करके चलता है, वही मेरे भगवान है। सकता है आप से मुलाकात हो, क्या रखेगा।